दस हजार के लेन देन को लेकर हुआ डबल मर्डर। परिजनों ने कहा, पुलिस समय पर आती तो नहीं होती वारदात। आरके पुरम अंबेडकर बस्ती में हुए डबल मर्डर के पीछे का कारण पुलिस तफ्तीश में दस हजार रुपये का विवाद सामने आया है। पुलिस का कहना है कि असल में ललित को गिरफ्तार आरोपी देव से दस हजार रुपये लेने थे, जो वह नहीं दे रहा था। इसी के चलते देव ने केडी कॉलोनी में रहने वाले अपने दोस्त अर्जुन और उसके साथियों को बुला लिया, जिन्होंने इस दोहरे हत्याकांड को अंजाम दे डाला। मृतक के परिजनों का आरोप है कि पुलिस की ओर से लापरवाही बरती गई। अगर वारदात से करीब आधा घंटे पहले आरोपियों द्वारा की गई पत्थरबाजी के समय ही पुलिस आ जाती तो शायद ये डबल मर्डर ना होता। तफ्तीश कर रही साउथ वेस्ट दिल्ली पुलिस ने बताया कि अभी तक की जांच में आरोपों की जांच कराएगी पुलिस। परिजनों का आरोप है कि पहले हुई पत्थरबाजी के समय ही पुलिस मौके पर आ जाती तो वारदात नहीं होती। आरोप है कि दूसरी बार भी कॉल करने पर पुलिस काफी देर बाद आई। हालांकि डीसीपी मनोज सी का कहना है कि पहले वाले मामले में पीसीआर कॉल नहीं की गई, दूसरी बार में कॉल होते ही कुछ ही देर में पुलिस मौके पर थी, लेकिन फिर भी परिजनों द्वारा लगाए जा रहे आरोपों की वह जांच कराएंगे। उन्होंने बताया कि फरार आरोपियों को पकड़ने के लिए सौ पुलिसकर्मियों की नौ टीमें बनाई गई थी, जिन्होंने कुछ ही घंटों में तीन आरोपी पकड़ लिए। परिजनों का आरोप है कि पुलिस की ओर से लापरवाही बरती गई। यह बात सामने आई है कि गिरफ्तार आरोपी देव को मृतक बहनों के भाई ललित को दस हजार रुपये देने थे। देव आरके पुरम में ही देव ने पैसे देने के लिए मना कर दिया। इसी को लेकर दोनों में कहासुनी हुई। इसके बाद देव ने ललित को सबक सिखाने के एक बार में वेटर का काम करता है। वह मकसद से केडी कॉलोनी में रहने वाले शनिवार रविवार रात करीब 12 बजे देव से अपने पैसे मांगने बार में गया, लेकिन अर्जुन और अपने अन्य दोस्तों को फोन करके अंबेडकर बस्ती बुला लिया।